जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अपने जीवन में बेहद अच्छा कर रहे होंगे। मेरे चैनल पे नए हैं, इसको अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिए। लाइक, शेयर और कमेंट मेरे वीडियोज़ अगर आपको पसंद आते हों तो ज़रूर कर दीजिएगा। जो लोग भी मुझे सुपर thanks देते हैं, माता रानी उनकी अबंडेंस मिलियन टाइम्स मल्टीप्लाइड करके बढ़ा दे। तो चलिए देख लेते हैं आज का डाउनलोडेड मैसेजेस मेरे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए क्या आ रहा है। जय माँ काली, ओम नमः शिवाय। प्लीज़ गाइड, प्लीज़ गाइड माँ, प्लीज़ मैसेजेस दीजिए माँ। ओके, जय माता दी। ये कार्ड आ गया। देखिए, आपके जीवन में बहुत ज़्यादा इस समय किसी तरह की उथल-पुथल चल रही है। रिलेशनशिप्स को लेकर भी हो सकता है, जेंडर फ्री रीडिंग है, आप मेल फीमेल कोई भी हो सकते हो। फोर नंबर की एनर्जी आ रही है, हो सकता है आपका बर्थडे किसी भी मंथ में ट्वेंटी टू को हो, फोर को हो, थर्टीन को हो, अप्रैल में हो सकता है। आपकी मैरिज एनिवर्सरी किसी भी मंथ में ट्वेंटी टू को हो सकती है या अप्रैल में हो सकती है। आपकी लाइफ में इस समय बहुत ज़्यादा किसी तरीके की उथल-पुथल चल रही है जिसको आप बेहद संभालने की कोशिश कर रहे हैं। ये पास्ट में कई दिनों से चल रहा है। इमोशनल लेवल पे भी आपके अंदर बहुत ज़्यादा इस समय उफान आया हुआ है, आप बहुत डिस्टर्ब चल रहे हो। इस तरह की ये पहला कार्ड एनर्जी दे रहा है कि आपकी लाइफ इस समय बहुत सही ट्रैक पे नहीं जा रही है। अब और कार्ड्स ले लेते हैं। जय माता दी। क्या गाइडेंस है वहाँ, प्लीज़ क्लैरिफाई करिए प्लीज़। ओके ओके, देखिए आप के जीवन में ऐसा हो रहा है कि आपको पैसों की बहुत ज़्यादा तंगी आ रही है इस समय। आप में से कई लोगों को पैसों की बहुत ज़्यादा तंगी आ रही है, पैसों की प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो, आपकी अबंडेंस एकदम रुकी हुई है, इसलिए आपके जीवन में बहुत ज़्यादा उथल-पुथल आ रही है। या आप अपने रिश्तों पे बहुत ज़्यादा आपने टाइम दिया है, बहुत फोकस किया है, लेकिन रिश्ते में आपको जिस भी रिश्ते पे, किसी भी रिश्ते को, रिलेशनशिप में भी आपको आपकी जितना आप कर रहे हो उतना आपको रिटर्न में नहीं मिल रहा है। रिलेशनशिप वो भी लेके ये कार्ड आ सकता है।
आपकी किसी भी जगह आप अपनी एनर्जी दे रहे हो, अपना टाइम दे रहे हो, अपना प्यार दे रहे हो, अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन लाइफ बैलेंस पे नहीं आ रही है, ट्रैक पे नहीं आ रही है। पैसों की तंगी भी आप में से कई लोग बहुत ज़्यादा झेल रहे हो, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम झेल रहे हो, और हो सकता है कई लोग किसी तरह की बदनामी बेफिजूल में लोगों की बदनामी झेल रहे हो, लोगों की बिचिंग झेल रहे हो, जो कि आप जान रहे हो कि लोग ज़बरदस्ती की आपके खिलाफ षड्यंत्र करते हुए आपको नज़र आ रहे हैं और आपकी बुराइयां करते हुए आपको ये बात समझ में आ रही है, लेकिन आपको ये समझ में नहीं आ रहा कि ऐसा हो क्यों रहा है आपके साथ। देखिए, आप में से कई लोग अपने जीवन में पीस चाहते हैं, शांति चाहते हैं, जो कि आपको मिल नहीं पा रहा है। आप हर तरीके से अबंडेंस लाने की, शांति लाने की, खुशियाँ लाने की अपनी तरफ से, अपनी तरफ से आप पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपके जीवन में भटकाव हो रहा है। आपके जीवन में आपको अंधकार दिखाई दे रहा है, आपकी आंखों पे पट्टी बंध सी गई है, ऐसा लग रहा है। आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि किस रास्ते पर जाएं कि आपका जीवन जो इस समय बैलेंस लाइफ नहीं है, ट्रैक पे वापस आ जाए, और क्यों नहीं आ रही है। ऐसा क्या कारण है कि आपके जीवन में इस समय जो उथल-पुथल चल रही है उसका कारण क्या है। कन्फ्यूजन की स्थिति आपके जीवन में इस समय बेहद है, क्योंकि आपको ये सारी प्रॉब्लम जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, जितनी आपसे रेजोनेट करे उतनी रख लीजिएगा, बाकी दूसरों पर जाने दीजिएगा। आपको क्लियर नहीं हो पा रहा है कि इस तरह से आपके लाइफ में ये हलचल क्यों मची हुई है, क्या कारण है। जय माता दी, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ओके, देखिए, एक महिला आपके जीवन में ऐसी है, हो सकता है आपकी रिलेटिव हो, हो सकता है आपकी रिलेटिव ना हो, आपकी किसी ना किसी तरह आपसे कनेक्टिव है ये लेडी, आपके पार्टनर के थ्रू आपकी कनेक्शन है इससे, या आपके ऑफिस में कनेक्टेड है, या आपके खुद रिलेशनशिप में है ये। ये लेडी आपसे बेहद जेलसी रखती है, बहुत आपको आप जैसा बनने की भी कोशिश करती है और आप जैसा ही बनने की कोशिश करती है और आप ही में नुक्स निकालती है। आपके खिलाफ षड्यंत्रों में ये बहुत ज़्यादा शामिल है। ये वैसे मेल फीमेल कोई भी हो सकती है आपकी शत्रु, लेकिन 99% है कि एक फीमेल है, 1% चांसेस है कि ये एक मेल भी हो सकता है, जो कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से मौजूद है और आपको हर तरीके से ये जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जो आपकी लाइफ इस समय डिसबैलेंस है, आपकी लाइफ इस समय एक ट्रैक पर नहीं है, उसका पूरा कारण इस महिला के कारण ही है। ये महिला बहुत ज़्यादा डिक्टेटर है, बहुत बहुत अपने आप को बहुत बनती है, बहुत ज़्यादा लालची किस्म की महिला है ये। बहुत ये जो शत्रु है आपका बहुत लालची है, पैसों की पैसों की बहुत ज़्यादा लालची है, बहुत अपने आप को बहुत ज़्यादा शो ऑफ करने वाली महिला है। और ये महिला क्योंकि आपको आपसे जेलसी भी रखती है, आपको एडमायर भी करती है, आपको वॉच करती रहती है, आप क्या कर रहे हो, किस समय कहाँ जा रहे हो, मतलब इसको जब कोई किसी से जेलसी रखता है तो ये एक बात जान लीजिए, उसके बारे में हर तरीके की नॉलेज, इंफॉर्मेशन रखने की कोशिश करता है। आपको फेसबुक पे ये ट्रैक करती है, आपको व्हाट्सएप पे ट्रैक करने की कोशिश करती है, सोशल मीडिया पे अगर आप हो तो आपको वहाँ पे जाके हर तरीके से आपको ये आपकी स्पाइंग करती है, आपकी जासूसी करती है आपके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने के लिए। और अगर आप इसके घर ही में रहते हो तो भी आप पे ये किसी न किसी तरीके से नज़रें रखती रहती है। आप जब नहीं होते हो तो आपके खिलाफ जासूसी ये करती है, चाहे आपके बच्चों से पूछती हो, आपसे रिलेटेड कोई इंसान है जिससे ये आपके बारे में इंफॉर्मेशन गैदर करती रहती है। और ये लेडी लालची किस्म की तो है ही, बहुत बेहद शातिर महिला है। ये महिला आपके खिलाफ अभी जो पूर्णिमा बीती है उस पे ये स्पेल्स करवाने, जो मुझे क्लियर गाइडेंस आया है, ये स्पेल्स करवाने आप पे किसी शमशान में गई थी, क्योंकि आपकी बराबरी नहीं कर पाती है, आपको नीचा दिखाने की कोशिश करती है, आपको गिरा हुआ दिखना चाहती है, आपकी हर चीज़ को छीन लेना चाहती है। ये चाहती है जो एनर्जी आपकी है वो एनर्जी इसके पास हो। आपको हमेशा दुखी देखना चाहती है। क्लियर शब्दों में मैं ये बोल दूं कि ये आपको दुखी देखना चाहती है। जनरल ये सबके लिए है कि ये महिला अगर आपके जीवन में है तो ये आपको दुखी देना देखना चाहती है, आपको रोता हुआ देखना चाहती है। कारण अपने हिसाब से आप ले लीजिएगा। एक्स्ट्रा मैरिटल भी हो सकते हैं आपके पार्टनर का, आपके पार्टनर की रिलेटिव हो सकती है, आपके स्वयं की भी कोई रिलेटिव हो सकती है। और रीज़न इसका जेलसी है, प्रॉपर्टी है या किसी भी तरीके का पैसों का लालच है ये। जो पैसे आपको मिलने चाहिए वो ये पैसे खुद खींच रही है, वो पैसे आप तक नहीं पहुंचने दे रही है। आप पैसों पैसों के लिए मोहताज हो इस महिला के कारण। आपके पार्टनर आप में से कई लोगों को पैसे नहीं दे रहे हैं, वो पैसे इस महिला के पास जा रहे हैं। और क्योंकि ये आप पे स्पेल्स करवाती है, कंटिन्यूअस कई बार स्पेल्स करवाती है, करवाती रहती है आप पे, और जो आपके इस समय लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है उसका कारण यही महिला है। और क्या गाइडेंस दे रही हैं माँ, जय माँ काली। अभी पूर्णिमा पे आप पे इसने स्पेल्स करवाने, ये डेफिनेटली किसी तांत्रिक के पास फिर से गई थी, ये क्लियर गाइडेंस अभी तक की रीडिंग में आ रहा है। जय माता दी। लेकिन एक बहुत देखिए क्लियर गाइडेंस आ रहा है कि ये महिला गई तो थी इस पूर्णिमा पे आप पे स्पेल्स करवाने, लेकिन कुछ इसके साथ बहुत ही बुरा हुआ है। शमशान में जाना आपके खिलाफ ये रेगुलरली जाती है, और ये मत सोचिए कि ये सिर्फ स्पेल्स आप पे कराती है। ये हो सकता है अगर शादीशुदा हो तो अपने पार्टनर पे करा चुकी है, आपके पार्टनर पे करा चुकी है, और इससे रिलेटेड कई लोगों पे ये स्पेल्स करवाने की इसकी एक आदत सी बनी हुई थी। लेकिन इस बार ये आपके चक्कर में पड़ गई, ये बात इसको समझ में आ गई इस पूर्णिमा पर, क्योंकि जब ये इस बार आप पे पूर्णिमा के दिन आप पर ये ब्लैक मैजिक्स करवाने गई है इसी पूर्णिमा पर, इसको इसी के तांत्रिक ने आपका एक विकराल रूप दिखा दिया है। इसको आंख बंद करके, और इसके तांत्रिक को भी आपका एक विकराल रूप दिखा है। और ये हुआ क्यों, ये ये चीज़ हुई क्यों, ये भी आप जान लीजिए। हो सकता है आप में से कई लोगों ने दीपावली के बाद, दीपावली पे माँ काली की या किसी भी गॉड की इस तरफ बहुत ज़्यादा दिल से आपने याद किया है, दिल से आप रोए हैं, दिल से आपने मांगा है कुछ भी, आपकी आवाज़ गॉड तक, यूनिवर्स तक एकदम डायरेक्ट पहुंची है। और यही आवाज़ के कारण इस तांत्रिक को भी आपका विकराल रूप दिखा है। आप एक विकराल रूप में दिखे हो, क्योंकि ये कुछ ना कुछ फ़ोटो लेके गई थी या कोई भी चीज़ आपकी लेके गई है। तांत्रिक को भी विकराल रूप दिखा है और इस महिला को तो आपको का इतना विकराल रूप दिखा है, इतना विकराल रूप दिखा है कि ये अपना सामान उठा के वहाँ से भागती हुई नज़र आई है। इसकी रात की नींद गायब है उस दिन के बाद से। ये बहुत परेशान अंदर अंदर चल रही है। इसको समझ में नहीं आ रहा है कि जो भी रूप इसका आपने देखा है, सॉरी इसने देखा है आपका, वो क्या था, वो क्या चीज़ थी, क्योंकि तांत्रिक ने भी उस दिन इस हाथ जोड़ लिए कि मैं इसके आगे कुछ नहीं कर सकता। ये जो विकराल रूप मुझे दिखा है, ये कोई ना कोई दिव्य शक्ति है इस बंदे के साथ। इसके आगे अब इस शख्स पे कोई भी स्पेल्स नहीं होगा। ये महिला भी अपना दुम दबा के उस दिन भागी है और उस दिन के बाद से आज तक ये रात को ठीक से सो नहीं पा रही है, बेहद अंदर अंदर परेशान चल रही है, क्योंकि इसको समझ में नहीं आ रहा इसने जो देखा वो क्या था, वो क्यों था। लेकिन ये मूर्ख ये, ये नहीं जानती कि एक मंत्र चैंटिंग एक प्योर सोल को सताना इतना आसान नहीं है। बार बार अगर किसी को गुर गिराओगे तो एक ना एक दिन उसके अंदर की जो दिव्य शक्ति है वो तुमको नीचा दिखाई देगी, और यही इसके साथ हुआ है। ये दुम दबा के वहाँ से भागी है और अब इसकी उल्टी गिनती शुरू हो गई है। और आप देखिएगा धीरे धीरे जो इसने आपकी लाइफ एकदम डिसबैलेंस करके रखी है, इसकी खुद की लाइफ कितनी बिगड़ जाएगी। और ये जब तक आपसे क्षमा नहीं मांग लेगी इसको चैन नहीं पड़ेगा। जय माता दी, हर हर महादेव।